नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका equity trading course के थर्ड वीडियो के अंदर, थर्ड पार्ट के अंदर। पहले दो पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे तो आई बटन पे क्लिक करके आप वो पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। आज के वीडियो में बहुत कुछ स्पेशल मैं आपको सिखाने वाला हूं। आज मैं आपको देने वाला हूं equity trading करने की एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी। देखो, मल्टीपल STRATEGIES market में होती हैं, इंट्राडे के लिए होती हैं, स्विंग trading के लिए होती हैं, स्कैल्पिंग के लिए होती हैं, पोजिशनल थोड़े लंबे ट्रेड्स छह महीने, आठ महीने, नौ महीने तक की STRATEGIES होती हैं और हर स्ट्रैटेजी का एक फिक्स्ड रिटर्न होता है, जिसको हम लोग मानते हैं कि अगर कोई भी स्ट्रैटेजी आपको महीने का, अगर आप trading कर रहे हो, चार परसेंट से लेकर के दस परसेंट के बीच में रिटर्न दे रही है तो वो स्ट्रैटेजी बहुत अच्छी है। ऑलराइट, नाउ यहां पर ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं भाई, आप बोलोगे सर हमारा कैपिटल दस हजार रुपए है, अब उस पर अगर हमें आप दस परसेंट रिटर्न भी दे दोगे तो हजार रुपए बन रहे हैं। लेकिन वहीं आप अपने कैपिटल को थोड़ा सा इमेजिन करो एक बार कि मान लेते हैं आपका कैपिटल है एक करोड़ रुपए, अब दस परसेंट कितना हुआ, दस लाख रुपए मंथली, और साल के कितने हो गए, एक करोड़ बीस लाख रुपए, यानी कि लगभग हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट रिटर्न एनुअली आपको मिल रहा है। तो जब भी आप रिटर्न कैलकुलेट करोगे, मैं स्ट्रैटेजी बताने के पहले ये ज्ञान आपको इसलिए दे रहा हूं ताकि आप थोड़ा सा रियलिस्टिक अप्रोच market में रखो। काफी सारे ट्रेडर्स को ये लगता है कि वो market में अगर आते हैं लेट्स से दस हजार रुपए के कैपिटल से, तो वो हर महीने इसको डबल कर लेंगे, यानी दस हजार के कैपिटल से हर महीने दस हजार का प्रॉफिट कमा पाएंगे, जो कि हो सकता है आपके साथ पंद्रह दिन हो भी जाए, आप पंद्रह दिन में दस हजार के पंद्रह हजार कर भी लो, ठीक है, यानी पांच हजार का प्रॉफिट आप कर भी लो, तो अगले पंद्रह दिन में देयर आर हाई चांसेस कि आप ये पंद्रह हजार के पंद्रह हजार रुपए डुबा दो, क्योंकि फिर आप बहुत हाई रिस्क लेकर के trading कर रहे हो, जो कि नहीं करना चाहिए। तो आपका कैपिटल साइज कितना भी हो वो मैटर नहीं करता। मैंने आपको जनरल टर्म्स में बता दिया कि अगर आप चार परसेंट या फिर उससे ज्यादा का रिटर्न निकाल पा रहे हो अपनी स्ट्रैटेजी पे तो बहुत अच्छी बात है, आप बहुत बड़े ट्रेडर्स में से एक बन चुके हो अगर आप ये कर पा रहे हो तो, ठीक है। वरना दो परसेंट पर मंथ की रिटर्न वाली तो बहुत सारी ऐसी STRATEGIES हैं तो आपको कंफर्टेबली महीने का दो परसेंट, ढाई परसेंट रिटर्न दे देंगी। लो रिस्क होगा जिनके अंदर कुछ point seven five percent, point five percent का मंथली उनका ड्रॉ डाउन होगा। तो ये सिस्टम जो है हाई रिस्क वाले, वो चार परसेंट या उससे ज्यादा का रिटर्न आपको दे रहे हैं, अच्छी बात है। नाउ स्ट्रैटेजी क्या है उसके ऊपर मूव ऑन करते हैं, without wasting any time let's get started. तो देखो, सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने धन ऐप के ऊपर लॉगिन कर लेना है, धन वेब के ऊपर, और यहाँ प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करके सीधा trade on trading view chart पर क्लिक करना है। इसका फायदा क्या है जल्दी से बता देता हूं। trading व्यू के बहुत सारे प्रीमियम फीचर जैसे अनलिमिटेड इंडिकेटर्स, लेआउट्स वगैरह आपको फ्री में मिल जाएंगे। बहुत सारे फीचर्स trading व्यू के आपको फ्री में एक्सेस करने को मिलेंगे, वो फीचर्स जिनके आप trading व्यू को प्रीमियम पे करते। Anyways, now moving forward, strategy क्या है सर? बहुत सिंपल स्ट्रैटेजी है। स्ट्रैटेजी है प्राइस एक्शन और एक इंडिकेटर जिसको हम बोलते हैं आरएसआई। प्राइस एक्शन प्लस आरएसआई, इन दो टूल्स को जब हम मिलाकर यूज करते हैं equity trading के लिए खासकर, तो हमें बेहतरीन रिजल्ट्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। कैसे? मैं आपके सामने अभी एक लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा। मेरा मॉर्निंग का एक ट्रेड था बहुत ही अच्छा, जो कि आपको भी पसंद आएगा इस सिंपल सी स्ट्रैटेजी की मदद से। देखो, प्राइस एक्शन अगर आपको नहीं आता तो टीटीपी आप एक बार जाकर विजिट कर सकते हैं, आई बटन पे क्लिक करके पूरा कोर्स मैंने स्ट्रक्चर्ड आपके लिए फ्री में बनाया हुआ है। आरएसआई में आपको एक ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग दे देता हूं। देखो, आरएसआई का फुल फॉर्म क्या होता है? रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, ठीक है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स मतलब हर कैंडल की स्ट्रेंथ ये बताता है, स्ट्रेंथ बताता है कि भाई इस कैंडल में कितनी स्ट्रेंथ है, इस कैंडल में कितनी स्ट्रेंथ है, इस कैंडल में कितनी स्ट्रेंथ है। हर कैंडल की इंडिविजुअली एक स्ट्रेंथ बताता है। और कैलकुलेट कैसे होती है? क्लोजिंग प्राइस के बेसिस पर। क्लोजिंग प्राइस होगी कैंडल की, तब आपको आरएसआई की फाइनल वैल्यू मिलेगी। मतलब ये एक लैगिंग इंडिकेटर है, जब मार्केट में प्राइस डिसाइड हो जाती है उसके बाद ये इंडिकेटर अपनी वैल्यू बताता है। अब इस इंडिकेटर को जब आप लगाओगे, जैसा आप देख सकते हो यहाँ मैंने नीचे आरएसआई लगाया हुआ है, तो यहाँ पे आपको दो बैंड्स दिख रहे होंगे, एक अपर बैंड और एक लोअर बैंड। तो ये जो अपर बैंड है ये सत्तर रुपए पर होता है और लोअर बैंड होता है तीस रुपए पर। सर इस सब का मतलब क्या है, ये आप हमें समझा क्यों रहे हो? समझना बात को। जब भी आरएसआई अबव सेवेंटी होता है तो हम ये मान के चलते हैं कि मार्केट ओवरबॉट है। ओवरबॉट मतलब मार्केट में ज्यादा खरीदारी हो चुकी है और अब एक करेक्शन आना है। हमने पढ़ा था ना प्राइस एक्शन में, हायर हाइज हायर लोज बना करके मार्केट ऊपर जाता है। तो यहां पर जब होता है that means RSI is above seventy, overbought हो गया, थोड़ा सा एक करेक्शन आएगा। और एज अ ट्रेडर आपके लिए ये करेक्शन ही एक अच्छी शॉर्ट पोजीशन की अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो इन शॉर्ट, जब सारे ट्रेडर्स, मेजॉरिटी रिटेल ट्रेडर्स ये सोचते हैं अरे वाह यहां देखो रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया और बाय कर लेते हैं, वहां पर आप बाय करने की बजाय सेल कर सकते हैं इस इंडिकेटर की मदद से। मैं ये नहीं बोलूंगा इसकी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है, बिल्कुल भी नहीं है, बट जब इसको प्राइस एक्शन के साथ में मिक्स कर देते हो तब इसकी एक्यूरेसी इंप्रूव हो जाती है। सिमिलरली ये जो थर्टी वाला लोअर बैंड है ये हमें क्या बताता है, थर्टी के नीचे अगर आरएसआई है, if RSI is less than thirty तो मतलब मार्केट ओवर सोल्ड है, मतलब जरूरत से ज्यादा लोगों ने बेच रखा है माल, तो मतलब अब कहीं ना कहीं एक अपसाइड का मूवमेंट, अपसाइड एक करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो इन शॉर्ट अगर आरएसआई सत्तर के ऊपर है तो हम लोग यहां पर सेल करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं, और अगर तीस के नीचे है तो हम लोग बाय करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं। मैं यहां पर यह नहीं बोल रहा हूं कि सत्तर के ऊपर है तो हम सेल करते हैं, तीस के नीचे तो हम बाय करते हैं, ये नहीं बोल रहा। हम ये करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं। अब वो अपॉर्चुनिटी कैसे ढूंढनी है ये समझना।
आज ही रिलायंस का चार्ट है, अभी मार्केट ओपन है क्योंकि मैंने यहाँ पर ये पेन ऑन किया हुआ है, इस वजह से ये स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेता है। जैसा आप देख सकते हो एक अपर ट्रेंड लाइन स्ट्रांगली यहाँ पर रिजेक्शन देती हुई मार्केट को आ रही थी। एंड जैसे ही मार्केट ने आज इस अपर ट्रेंड लाइन को टच करा, यहाँ पर आप आरएसआई की वैल्यू अगर देखते हो तो आरएसआई यहाँ पर लगभग 80 के पास था, 76 के आसपास था। और फिर जैसे ही हमें एक हैंगिंग मैन पैटर्न दिखता है, जो कि एक शॉर्ट करने का पैटर्न होता है, बेचने का पैटर्न होता है, वो दिखते ही हम लोग यहाँ पर अपनी एंट्री प्लान करते और एक अच्छे से टारगेट के लिए हम लोग मूव करते। फॉर एग्जाम्पल लो, इस लो का हम लोग अगर टारगेट ले लेते हैं, एक बार मैं आपके लिए यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन बनाकर टारगेट भी बता देता हूँ। ये हम लोग टारगेट वन बनाते और ये बनाते हैं हम लोग टारगेट टू। अब यहाँ पर हम रिस्क रिवॉर्ड की बात कर लेते हैं, कितना हमको रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पर मिला। शॉर्ट पोजीशन पे गए, ये रही शॉर्ट पोजीशन, ये रहा मेरा चार रुपए का स्टॉप लॉस। अब सबसे पहले देखते हैं टारगेट वन। टारगेट वन पे मेरे को one is to one point three five का रिस्क रिवॉर्ड मिल रहा है और टारगेट टू पे मेरे को वन इज टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड मिल रहा है। वहीं अगर बात करते हैं हमारे मिनिमम की, which is one is to two, तो क्या हमारा मिनिमम अचीव हुआ? तो ये रहा हमारा one is to two and ये मार्केट ने हिट कर दिया है। लगातार कंसिस्टेंटली मार्केट ने एक डाउनसाइड मूवमेंट देके हमारे टारगेट को हिट किया। तो बड़ी सिंपल सी स्ट्रैटेजी है, इसको थोड़ा बहुत अगर आप बैक टेस्ट भी करोगे तो आपको समझ में आएगा कैसे ये स्ट्रैटेजी आपके काम आ सकती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाता हूँ अभी, तो ये एक काफी अच्छा सपोर्ट जोन आप लोगों को दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ से मार्केट मल्टीपल टाइम्स रिजेक्ट हुआ, एक बार तो इसने यहाँ पर एक काफी अच्छा कंसोलिडेशन करके अपसाइड की रैली भी करी। यहाँ पर आरएसआई आता है थर्टी के नीचे, देख सकते हो आप वैल्यू यहाँ पे आरएसआई की 26 आ गई। और उसके बाद हमें एक डबल बॉटम पैटर्न देखने को मिलता है, कुछ डबल बॉटम टाइप का पैटर्न या फिर एक कंसोलिडेशन आप लोग बोल सकते हैं। बड़ी ग्रीन कैंडल जैसे ही बनती है हमारी लॉन्ग पोजीशन जो है एग्जीक्यूट हो जाती है, लॉन्ग पोजीशन एंट्री जनरेट हो जाती है। स्टॉप लॉस हम लोग लगाते हैं हमारे सपोर्ट के नीचे। अब नौ रुपए का स्टॉप लॉस है तो जाहिर सी बात है आठ रुपए का टारगेट भी होना चाहिए, तो ये हमारा आठ रुपए का टारगेट, अट्ठारह रुपए का टारगेट भी होना चाहिए, तो अट्ठारह रुपए का टारगेट हमारा जो है ईजिली अचीव भी हो जाता है उन्नीस रुपए का, जैसा आप देख सकते हो इंट्राडे में। तो इस तरीके से आप इस सिंपल सिस्टम को यूज कर सकते हो। अब यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि सर इंट्राडे करते टाइम क्विक एंट्री एग्जिट बहुत जरूरी होता है। तो यहां पर ये देखो, सबसे खास बात है ये स्कैल्पर मोड, सिर्फ इस स्कैल्पर पे क्लिक करा। ये कब आएगा? जब आप अपने धन ऐप को लॉगिन करने के बाद trading भी ओपन करोगे, स्कैल्पर मोड आएगा। यहाँ पर आपको सिर्फ अपनी क्वांटिटी एंटर करनी है। लेट से मेरा, अ, मेरा कैपिटल है फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं दस हजार रुपए, ठीक है, दस हजार रुपए मेरा कैपिटल है, या मान लेते हैं एक बार के लिए एक लाख है, थोड़ा इजी हो जाएगा कैलकुलेशन। तो मेरा रिस्क हुआ एक हजार रुपए, स्टॉप लॉस बन रहा है दस रुपए, इसको दस से डिवाइड करूंगा मेरे पास क्वांटिटी आएगी one hundred. All I have to do is यहां पर मेरे को क्वांटिटी एंटर करनी है विच इज one hundred and just click on buy और सेल। सेल करना है तो सेल, बाय करना है तो buy, and order automatically execute हो जाएगा। इतना इजी यहाँ पर बन गया है। साथ में ये बटन्स का यूज करके आपको लिमिट ऑर्डर डालना है, ट्रिगर करना है, कवर ऑर्डर डालना है, ब्रैकेट ऑर्डर डालना है, वो सब भी आप कर सकते हो। एमटीएफ भी आपको देता है, मार्जिन trading फैसिलिटी भी आप इसमें यूज कर सकते हो। बहुत सारे फीचर्स हैं जो कि आप यहाँ से एक्सप्लोर कर सकते हो एंड डायरेक्टली चार्ट से ही ट्रेड ले सकते हो। तो धन ऐप में अगर आप अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। एंड आई होप आपको ये स्ट्रैटेजी अच्छी लगी, सिस्टम पसंद आया होगा। पूरा कोर्स अच्छे से देखिएगा। अगले वीडियो में हम लोग रिस्क मैनेजमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you so much for watching. This is divyam parashar signing off. Take care, bye bye.